दोस्तों नमस्कार, मैं सुरजीत सिंह अपने चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, आज का हमारा जो वीडियो है वो है अर्थव्यवस्था पर, अर्थव्यवस्था यानी कि economics. तो आज के जो वीडियो में हम बात करेंगे वो बात करेंगे जो अर्थव्यवस्था के बेसिक हैं, जो कि आपके यूपीएससी, ठीक है, अदर जो स्टेट पीसीएस है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाया है। इसका जो लेवल रहेगा वो यूपीएससी और स्टेट पीसीएस को देखकर आ, मैंने लेवल इसका तैयार किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए अर्थव्यवस्था, ये जो अर्थव्यवस्था है इसको इंग्लिश में economics कहा जाता है। अगर हम शाब्दिक अर्थ की बात करें तो अर्थव्यवस्था जो है वो हमारे दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। पहला शब्द है आपका अर्थ और दूसरा शब्द है आपका व्यवस्था। ठीक है, यहाँ अर्थ का मतलब आप समझिए, अर्थ यानी कि पैसा। बहुत सरल शब्दों में अगर हम जानें तो अर्थ का मतलब होता है पैसा, पैसा यानी कि मुद्रा यानी कि कैपिटल। ठीक है, और व्यवस्था का मतलब होता है, आप सब लोग जानते हैं, सिस्टम। यानी अगर हम ओवरऑल बात करें तो एक ऐसा सिस्टम जिसमें कि हम मुद्रा के बारे में या पैसे के बारे में बात करते हैं। ठीक, तो अर्थव्यवस्था का मतलब हुआ एक ऐसी व्यवस्था जिसमें हम पैसे का लेन देन कैसे होना है, उसका मैनेजमेंट कैसे करना है। ठीक है, ये सारी चीजों को जब हम सम्मिलित करते हैं तो ये आपका कहलाता है अर्थव्यवस्था। तो एक बहुत सिंपल सी डेफिनेशन हमारे सामने आ गई कि अर्थव्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था जिसमें कि अर्थ से संबंधित व्यवस्था को पढ़ा जाता है। तो ये हो गई आपकी अर्थव्यवस्था। ठीक है, अब देखिए इसके बाद जो है एक बहुत अच्छा फैक्ट है कि फादर ऑफ economics किसे कहा जाता है। देखिए father of economics Adam Smith को कहा जाता है। यहाँ चित्र में देख सकते हैं आप, ये हैं आपके एडम स्मिथ। ठीक है, इनकी एक बहुत प्रचलित बुक थी जिसका नाम था वेल्थ ऑफ नेशन। यहां इस बुक को देख सकते हैं आप, 1776 में ये बुक लिखी गई थी जिसका नाम था वेल्थ ऑफ नेशन। कई एग्जाम्स में यह फैक्ट पूछ लिया जाता है कि फादर ऑफ economics किसे कहा जाता है और वेल्थ ऑफ नेशन बुक किसने लिखी, तो ये आपके लिखी थी एडम स्मिथ ने। आ, ये जो है आपके ब्रिटेन के एक अर्थशास्त्री थे, ब्रिटेन के पर्टिकुलर स्कॉटलैंड के रहने वाले थे ये। तो इनकी जो बुक है वो है वेल्थ ऑफ नेशन और 1776 एक फैक्ट मैंने दिया है, इसको आप याद रख सकते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गई फैक्ट की बात। अब हम चलते हैं देखिए अर्थव्यवस्था के प्रकार। ठीक है, देखिए अर्थव्यवस्था के जो प्रकार होते हैं वो मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला आपका आता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, ठीक है, दूसरा आता है आपका समाजवादी अर्थव्यवस्था, और जो तीसरी अर्थव्यवस्था होती है वो होती है आपकी मिश्रित अर्थव्यवस्था। अब ये क्या-क्या होती है इसको डिटेल में हम जानेंगे। पहले आप एक बार इनके नाम देख लीजिए कि पहली है आपकी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, दूसरी है आपकी मिश्रित अर्थव्यवस्था और तीसरी है आपकी समाजवादी अर्थव्यवस्था। ठीक है, अब देखिए कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के क्या-क्या गुण होते हैं। तो देखिए पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होती है, इस अर्थव्यवस्था में जो कंट्रोल होता है वो आपका पूंजीपतियों का या फिर उद्योगपतियों का होता है। ठीक है, क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है उस अर्थव्यवस्था में जो कंट्रोल होता है वो पूंजीपति या फिर उद्योगपतियों का होता है और इसका जो एम होता है, इसका जो लक्ष्य होता है वो हमेशा लाभ कमाना होता है। अब ये क्या होता है इसको और डिटेल में अभी हम जानेंगे, लेकिन इसको एक शॉर्ट नोट के रूप में अगर आपको याद रखना है तो ये मैंने पॉइंट्स बताए यहाँ पे क्या-क्या कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कंट्रोल पूंजीपतियों का होता है और इसका उद्देश्य हमेशा लाभ कमाना होता है। अब जो दूसरी अर्थव्यवस्था का प्रकार है वो है हमारी समाजवादी अर्थव्यवस्था। देखिए समाजवाद, जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि समाज को ध्यान में रखकर जो अर्थव्यवस्था बनाई जा रही है वो अर्थव्यवस्था आपकी समाजवादी अर्थव्यवस्था होगी। इस अर्थव्यवस्था में जो कंट्रोल होता है वो आपका सरकार का होता है और इसका जो लक्ष्य होता है वो समाज का कल्याण होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने दो प्रकार की अर्थव्यवस्था पढ़ी। पहली आपकी पूंजीवादी, जहां पर पूंजी, जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि पूंजीपति जो है वो कंट्रोल करके रखेंगे और उसका उद्देश्य हमेशा लाभ कमाना होगा। और जो दूसरी अर्थव्यवस्था हमने पढ़ी वो पढ़ी समाजवादी अर्थव्यवस्था। समाजवादी यानी कि वहां पर सरकार का कंट्रोल होगा और उसका जो लक्ष्य होगा वो समाज का कल्याण होगा। तो अब देखिए जब पूंजीवादी और समाजवादी अर्थव्यवस्था हमने पढ़ ली तो जो मिश्रित अर्थव्यवस्था है वो हमें इन दोनों के नामों से ही पता लग जाता है कि भाई मिश्रित जो अर्थव्यवस्था होगी उसमें किसका सम्मिलित रूप होगा, पूंजीपति, पूंजीवादी और समाजवादी दोनों अर्थव्यवस्थाओं का जो मिश्रित रूप होता है वो कहलाता है आपका समाजवादी, सॉरी मिश्रित अर्थव्यवस्था। यहाँ पे देख लीजिए दोनों का मिश्रण, यानी पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है उसके कुछ गुण यहाँ पर उपस्थित होंगे और कुछ गुण होंगे आपके समाजवादी अर्थव्यवस्था के। तो ये तीनों प्रकार की अर्थव्यवस्था होती है। अगर इसका उदाहरण हम देखें तो देखिए पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है उसका बहुत बड़ा उदाहरण है आपके यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक, और मिश्रित अर्थव्यवस्था का अगर हम उदाहरण देखें तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित प्रकार की अर्थव्यवस्था है, यानी कि यहां पर जो गुण पाए जाते हैं वो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और समाजवादी दोनों प्रकार की अर्थव्यवस्थाओं का मिश्रण है ये। ठीक है, कौन सी? भारत की अर्थव्यवस्था। और जो तीसरी समाजवादी अर्थव्यवस्था है इसका उदाहरण है आपका चाइना। ठीक है, तो ये अर्थव्यवस्थाओं के प्रकार मैंने यहां पर समझा दिए। अब इसके आगे चलते हैं। देखिए अब हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं कि भाई ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है, ठीक है, समाजवादी क्या है और मिश्रित क्या है। देखिए ये जो मैं बताने जा रहा हूं ये आपके यूपीएससी में स्पेशली पूछा जाता है, क्योंकि वहां पर ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है।
बल्कि वहां पर घुमा फिरा कर जो है आपके पूछा जाता है कि भाई ये जो लक्षण दिए गए हैं ये कौन सी प्रकार की अर्थव्यवस्था के लक्षण हैं या फिर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लक्षण निम्न में से कौन से हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए हमें थोड़ा सा डीपली पढ़ना होता है। तो देखिए पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है उसके मुख्य लक्षण क्या होते हैं। देखिए यहाँ पर एक तो निजी संपत्ति पाई जाती है। अब निजी संपत्ति में क्या है कि देखिए जो लोग होते हैं, लोगों को निजी संपत्ति रखने का और उसका इच्छा अनुसार प्रयोग करने का अधिकार होता है। ठीक है, बहुत सिंपल सी लैंग्वेज है कि भाई जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होगी उसमें जो लोग होंगे वो निजी संपत्ति रख सकते हैं, अपने अनुसार उसको बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं, ये अधिकार वहां पर लोगों को प्राप्त होता है। दूसरा जो पॉइंट है वो है कि उत्पादन के सभी साधन जैसे मशीन, औजार, भूमि, खान आदि पर निजी स्वामित्व होता है। ठीक है, यानी कि जो उत्पादन करते हैं साधन, यानी किसी भी अर्थव्यवस्था में कुछ उत्पादन करने के साधन होते हैं जो क्या करते हैं आपके प्रोडक्शन करते हैं। उस प्रोडक्शन से क्या होता है आपके आय प्राप्त होती है। तो जो प्रोडक्शन के जो साधन होते हैं वो आपके मशीन होते हैं। जैसे मशीनों से बहुत सारा प्रोडक्शन किया जाता है, फिर उसको बेचा जाता है तो उससे लाभ प्राप्त होता है, उससे आय प्राप्त होती है। तो ये क्या हो गया, एक प्रोडक्शन का साधन हो गया मशीन। औजार क्या हो गया, इसी प्रकार से औजार भी आपके प्रोडक्शन का साधन है कि भाई औजार के जरिए हम क्या करते हैं, जैसे आप खनन को ले लीजिए, खनन में अगर आप आ, कुछ औजार का प्रयोग कर रहे हैं खोदने वाले, तो ये क्या कर रहे हैं आपके उत्पादन के साधन है। इसी प्रकार से भूमि हो गया, भूमि, खान आदि क्या है आपके उत्पादन के साधन है। तो ये जो उत्पादन के साधन होते हैं इन पर किसका अधिकार होता है, निजी स्वामित्व होता है, यानी लोग क्या होते हैं पर्सनली इनका वहां पर अधिकार होता है। अब तीसरा जो पॉइंट है वो है कि सरकारी नियमों व कानून के अधीन निजी संपत्ति के प्रयोग का अधिकार होता है। देखिए क्या है कि ये जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है इसमें जो अधिकार होते हैं वो लोगों के पर्सनली अधिकार होते हैं, लेकिन ये अधिकार पूरी तरीके से स्वतंत्र नहीं होते, बल्कि वहां की जो सरकार होती है वो कुछ नियम व कानून बनाती है। उन नियम व कानून के अंतर्गत ही ये लोग निजी संपत्ति का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि ऐसा नहीं है कि वहां पर लोगों को खुलेआम छूट होती है कि वे कुछ भी करें, नहीं, ऐसा नहीं होता। कुछ सरकारी नियम व कानून होते हैं उसके अंतर्गत ही लोगों को चलना होता है। ठीक है, तो ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के मुख्य लक्षण है। अगला पॉइंट अगर हम देखेंगे तो वहां पर ऐसी संपत्तियां भी होती है जिस पर सरकार अथवा सारे समाज का अधिकार, जैसे कि सड़क हो गया, रेल हो गया, पार्क हो गया, विश्वविद्यालय हो गया, अस्पताल हो गया, पुस्तकालय आदि, ऐसी संपत्तियां भी वहां पर मौजूद होती है। तो देखो इस पॉइंट से हमें क्या पता लगा कि पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है ऐसा नहीं है कि वहां पर सारी चीज जो होती है वो लोगों के पर्सनली कंट्रोल में होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता।
ठीक है, वहां पर क्या होता है कि कुछ ऐसी संपत्तियां भी होती है जिस पर सरकार का या पूरे समाज का सामूहिक अधिकार होता है। उदाहरण के तौर पर हमने देखा कि सड़क आप ले सकते हो, रेल ले सकते हो, पार्क ले सकते हो, यूनिवर्सिटीज, अस्पताल, कुछ ऐसे क्षेत्र भी वहां पर मौजूद होते हैं जो कि समाज के लिए बनाए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए कीमत व्यवस्था वहां पर जो होती है वो आपके मांग व पूर्ति के नियम पर आधारित होती है। अब ये मांग व पूर्ति का नियम क्या है, देखिए मतलब जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था चल रही है वहां पर जो उत्पादन किया जाता है वो डिमांड एंड सप्लाई के रूल के आधार पर किया जाता है। डिमांड एंड सप्लाई क्या है कि जितनी मांग होगी उसके अनुसार ही उत्पादन किया जाएगा। ठीक है, कीमत व्यवस्था यानी कि आपकी जो सिस्टम चल रहा है, जो प्राइस सिस्टम चल रहा है, यानी किसी वस्तु की जो कीमत रखी जाएगी वो कीमत किस आधार पर रखी जाएगी कि भाई मांग व पूर्ति के आधार पर, यानी अगर मांग बढ़ रही है, ठीक है, तो फिर उस वस्तु का जो प्राइस है वो भी बढ़ा दिया जाएगा, और अगर मांग घट रही है तो उस वस्तु का जो प्राइस है वो भी घटा दिया जाएगा। ये होता है आपका मांग व पूर्ति का नियम। ठीक है, तो जो ये हमने क्या सीखा कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है वहां पर जो प्राइस सिस्टम होता है वो मांग और पूर्ति के नियम पर आधारित होता है। इसके बाद देखिए वहां पर उद्यम की स्वतंत्रता होती है कि कोई भी व्यक्ति वहां पर जो है अपनी इच्छा के अनुसार उद्यम स्थापित कर सकता है, अपना उद्यम चेंज कर सकता है, उद्योगों की स्थापना कर सकता है, इंडस्ट्रीज लगा सकता है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि ये सारे जो वो काम करता है वो सरकारी नियम व कानूनों के अधीन ही करता है, उनके परे रहकर नहीं करता। ठीक है, उसके बाद देखिए वहां पर प्रतियोगिता तथा सहयोग की भावना पाई जाती है। देखिए सबसे बड़ा लक्षण है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का कि वहां पर कंपटीशन पाया जाता है। कंपटीशन क्या होता है, देखिए एक ही वस्तु है, जैसे मान लीजिए कि ये कोई वस्तु है, ये पेन है, अब इसकी इसकी डिमांड जो है बहुत ज्यादा बढ़ रही है तो बहुत सारे जो सेक्टर होंगे वो इसका उत्पादन करना शुरू कर देंगे। चलिए पेन से नहीं लेके इसको लेते हैं हम मोबाइल। देखिए जैसे कि मोबाइल से जो है आपका, यहाँ पर मैं बता देता हूं एक बार और कि मोबाइल, अब मोबाइल की जो है मांग बहुत बढ़ रही है, ठीक है, इसकी डिमांड बढ़ रही है, तो क्या होगा कि जो आपका बाजार होगा उसमें बहुत सारी फैक्ट्रियां स्थापित हो जाएगी जो कि आपके मोबाइल का प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर देगी। तो ऐसे में क्या होगा कि भाई हर कंपनी चाहेगी कि उसका मोबाइल बिके, तो मोबाइल बिके तो इसके लिए क्या करेगा वो कि उसकी जो कीमत है वो कम से कम रखेगा। तो जब कम से कम रखेगा तो एक प्रकार से सारी जो इंडस्ट्रीज होगी, प्रोडक्शन जो इंडस्ट्रीज होगी, उनमें एक प्रकार से होड़ लग जाएगी, एक कॉम्पिटिशन स्टार्ट हो जाएगा कि भाई हमारा माल बिके और हम इसकी जो प्राइस है वो कम से कम रखे। तो एक प्रकार से वहां पर कंपटीशन पाया जाता है और कॉपरेशन भी वहां पर पाया जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये लोग अलग-अलग सेपरेटली काम करते हैं, नहीं, कॉपरेट करके एक दूसरे से ही वहां पर काम किया जाता है। और जो लास्ट है इसका, वहां पर लाभ प्रेरणा और उपभोक्ता की प्रभुसत्ता पाई जाती है। लाभ प्रेरणा क्या होती है, देखिए मैंने पहले ही बता दिया कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है उसका मुख्य काम क्या होता है, लाभ कमाना होता है। और यहाँ पर उपभोक्ता की प्रभुसत्ता होती है। उपभोक्ता की प्रभुसत्ता का मतलब क्या है कि देखिए ये जो मार्केट है ये पूरे निजी लोगों के द्वारा यानी पर्सनली लोगों के द्वारा स्थापित किया जा रहा है। अब ये लोगों का मकसद क्या है, लाभ कमाना। अब लाभ किससे कमाएंगे, ये कमाएंगे कस्टमर से। तो कस्टमर ही यहां पर डिसाइड करता है कि उसको क्या चाहिए, ठीक है, किस कीमत पर चाहिए। तो यहां पर मेन पर्पस क्या हो गया कि भाई कस्टमर, तो कस्टमर को सेटिस्फाई करना इनका मुख्य काम होता है, इसलिए कस्टमर जो है वो आपका सर्वोपरि होता है। उसकी मांग को, उसकी डिमांड को यहां पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो इसीलिए कहा गया है कि इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में उपभोक्ता की प्रभुसत्ता होती है, ठीक है। अब यहां पर देख लीजिए, एक बार वापस से हम इसको रिपीट कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा। देखिए हम पढ़ रहे थे पूंजीवादी, अ, पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था उसके लक्षण। इसमें हमने देखा कि यहाँ पर निजी संपत्ति पाई जाती है। अब ये निजी संपत्ति में कुछ पॉइंट्स थे जो हमने जाना कि भाई यहाँ पर लोग इच्छा अनुसार निजी संपत्ति रख सकते हैं, उत्पादन के सभी साधनों पर इनका पर्सनली अधिकार होता है, लेकिन ये जो अधिकार होता है वो सरकारी नियम और कानूनों के अधीन होता है, ठीक है। और जो चौथा पॉइंट हमने पढ़ा वो ये पढ़ा कि भाई कुछ ऐसे क्षेत्र भी होते हैं जहां पर सरकार का अधिकार होता है। उसके बाद देखिए हमने पढ़ा कि इसमें जो कीमत व्यवस्था होती है वो डिमांड एंड सप्लाई के डिमांड एंड सप्लाई के रूल पर आधारित होती है। फिर उसके बाद हमने पढ़ा कि यहाँ पर उद्यमों की स्वतंत्रता पाई जाती है कि व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार उद्योगों को स्थापित कर सकता है, उद्योग चेंज कर सकता है आदि। और फिर ला-, हमने पढ़ा कि यहाँ पर कंपटीशन पाया जाता है और कॉपरेशन भी पाया जाता है। और लास्टली हमने पढ़ा कि यहाँ का जो उद्देश्य है वो लाभ कमाना होता है और इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में जो कस्टमर होता है उसको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो ये हो गया आपके पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, ठीक है। इसके बाद देखिए समाजवादी जो अर्थव्यवस्था है उसके लक्षण हम पढ़ेंगे। देखिए इसमें क्या है कि जो समाजवादी अर्थव्यवस्था होती है उसमें सामाजिक अथवा सामूहिक स्वामित्व पाया जाता है। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि समाजवाद के मुख्य लक्षण क्या होते हैं कि वहां पर समाज के हित को ध्यान में रखकर जो है व्यवस्था कायम की जाती है। तो देखिए यहाँ पर सामाजिक अथवा सामूहिक स्वामित्व पाया जाता है। इसका पहला पॉइंट है कि उत्पादन के साधनों पर, संसाधनों पर सामाजिक स्वामित्व पाया जाता है। कोई भी व्यक्ति पूंजी को अपनी इच्छा से स्वतंत्रता पूर्वक मशीनों और कारखानों आदि के रूप में एकत्रित करके नहीं रख सकता, ठीक है। यानी यहां पर यह पॉइंट जो है वो नेगेटिव भावना हमको बता रहा है कि उत्पादन के जो साधन होते हैं उस पर समाज के सभी लोगों का अधिकार होता है, ठीक है। अब ये समाज के सभी लोग, अब आप सोचेंगे कि भाई जैसे कि अगर कोई खान है उस पर जो मिनरल पाया जा रहा है तो उस पर समाज के सभी लोगों का अधिकार है, नहीं, ऐसा नहीं होता। समाज क्या करता है, अपना एक प्रतिनिधि चुनता है और उस प्रतिनिधि का काम क्या होता है कि उसको मेंटेन करके रखना। अब यहाँ पर प्रतिनिधि कौन होता है, सरकार होती है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो इस पॉइंट में हमने केवल इतना सा पढ़ा कि जो भी व्यक्ति होता है वो निजी तौर पर जो उत्पादन के साधन हैं उनको एकत्रित करके नहीं रख सकता। जब, जबकि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में हमने क्या पढ़ा था कि जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, निजी तौर पर उत्पादन के साधनों पर अधिकार करके रखते हैं। यहां पर जस्ट इसका उल्टा होता है। दूसरा पॉइंट जो कि मैंने आपको बताया कि सरकार जो होती है वो समाज का प्रतिनिधि होती है, यानी लोग क्या करते हैं, लोग सामूहिक रूप से एक सरकार को चुनते हैं, फिर उस सरकार का काम क्या होता है कि जो संसाधन है उनको मैनेज करना, ठीक है। तो ये सामाजिक तथा सामूहिक स्वामित्व का जो लक्षण है वो कहां पाया जाता है, समाजवादी अर्थव्यवस्था में। उसके बाद देखिए केंद्रीय योजना प्राधिकरण यहां पर पाया जाता है। मतलब एक ऐसी बॉडी होती है जो ये तय करता है कि किन वस्तुओं का उत्पादन किया जाए, कितना किया जाए, किसके लिए किया जाए और किस प्रकार से किया जाए, ठीक है। मतलब समाजवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जिसमें एक प्राधिकरण यानी एक ऐसी अथॉरिटी की स्थापना की जाती है, उस अथॉरिटी का सिर्फ काम यह होता है कि वो ये देखता है कि भाई कौन सी वस्तु का हमें उत्पादन करना है, कितना करना है, किसके लिए करना है और कैसे करना है। तो एक अथॉरिटी वहां पर स्थापित होती है जिसका नाम होता है केंद्रीय योजना प्राधिकरण, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो है वो ठोस उद्देश्य पाए जाते हैं, यानी कि कोई भी अगर आपकी समाजवादी अर्थव्यवस्था है तो कुछ उद्देश्य होते हैं उसके, ठीक है। यहाँ पर देखिए कुछ निश्चित उद्देश्य हैं, जैसे तेजी से औद्योगिकरण, जीवन स्तर को ऊंचा करना, ठीक है, पूर्ण रोजगार की अवस्था को लाना, धन व आय की असमानता को कम करना, प्रति व्यक्ति आय को अधिकतम करना आदि। मतलब देखिए पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होती है उसका मकसद तो सिर्फ लाभ कमाना होता है और वहां पर कंट्रोल किसके हाथ में होता है, निजी लोगों के हाथ में होता है। लेकिन समाजवादी अर्थव्यवस्था में कोई एक व्यक्ति विशेष नहीं है, यहाँ पर तो सरकार है और सरकार किसका ध्यान रख रही है, पूरे समाज का ध्यान रख रही है। तो ऐसे में जब सरकार आपके केंद्र स्तर पर बैठी हुई है तो वो क्या करेगी, वो एक लक्ष्य डिसाइड करेगी कि भाई मुझे समाज के हित के लिए ये ये काम करना है। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे कुछ निश्चित उद्देश्य होते हैं, जैसे कि हमारे भारत सरकार में भी आप देख सकते हैं कि जब सरकार का गठन होता है तो सरकार अपने उद्देश्यों को स्पष्ट करती है कि भाई हमें ये ये काम करने हैं और किस प्रकार से करने हैं, इसके लिए आगे प्लानिंग की जाती है। तो सबसे पहले तो आपका क्या काम होता है कि लक्ष्यों को या उद्देश्यों को डिसाइड करना, ठीक है। तो ये वही है जैसे कि तेजी से औद्योगिकरण करना है या फिर लोगों का जीवन स्तर ऊंचा उठाना है, ये सारी चीजें यहां पर डिसाइड की जाती है, ठीक है। अब है आपका आर्थिक नियोजन।
देखिए, आपके लक्ष्य या उद्देश्य डिसाइड हो गए, अब उन उद्देश्यों की पूर्ति कैसे करनी है, इसके लिए क्या की जाती है, एक प्लानिंग की जाती है, ठीक है। तो ये नियोजन का अर्थ होता है प्लानिंग। तो इसमें देखिए, निश्चित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए सभी भौतिक तथा मानवीय साधनों का सर्वेक्षण करके एक निश्चित योजना को निर्मित करना। मतलब देखिए, आपने लक्ष्य या उद्देश्य डिसाइड कर लिए, अब आपको क्या करना है कि भाई आपके देश में देखना है कि हमारे पास कौन-कौन से साधन है, पहले उनका सर्वे कर लो। मतलब देखिए, आपने पहले तो ये देखा कि भाई मुझे ये चीज करनी है, ठीक है, ये लक्ष्य निर्धारित कर लिया। अब इस लक्ष्य को पूरा कैसे करना है, इसके लिए हमारे पास क्या-क्या साधन है। तो आपने पूरे देश में देखा कि भाई मेरे पास ये ये साधन है, भौतिक संसाधन हो चाहे मानवीय संसाधन हो, उनका आपने क्या किया, सर्वे किया। एक सर्वे करने के बाद फिर आपने डिसाइड किया कि अब मुझे प्लानिंग जो है वो कैसे करनी है। तो ये होता है आपका आर्थिक नियोजन। लक्ष्य डिसाइड करो, लक्ष्यों की पूर्ति के लिए साधन कौन-कौन से, उनका सर्वे करो और फिर उन संसाधनों को ध्यान में रखते हुए जो प्लानिंग निर्मित की जाती है वो आपका नियोजन कहलाता है, ठीक है। आगे जो चैप्टर आएगा नियोजन, उसमें हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे इसको, लेकिन यहाँ पर अभी हम केवल समाजवादी जो अर्थव्यवस्था है उसके लक्षण देख रहे हैं। तो आर्थिक नियोजन इसमें होता है। अब तीसरा जो पॉइंट है वो है आपका सरकारी नियंत्रण। देखिए, जो आ, समाजवादी अर्थव्यवस्था है उसमें मैंने पहले ही बता दिया कि इसका उद्देश्य समाज के लिए होता है और यहाँ पर जो नियंत्रण रखता है वो कौन रखता है, सरकार रखती है। देखिए, प्रत्येक आर्थिक क्रिया अर्थात विनिमय, वितरण, उपभोग, निवेश, कीमत, विदेशी व्यापार आदि पर सरकार का पूर्ण नियंत्रण होता है। जैसा कि हम चाइना का उदाहरण ले सकते हैं, वहाँ पर क्या है कि सरकार सर्वोपरि है। वहाँ पर उपभोग कैसे होना है, उत्पादन किसका होना है, उसका वितरण कैसे किया जाना है, उसकी कीमत क्या रखनी है, विदेश से व्यापार कैसा होगा, कितना होगा, ये सब कौन डिसाइड करता है वहाँ पर, वहाँ पर डिसाइड करती है आपकी सरकार। तो ये हो गया आपका सरकारी नियंत्रण। इसके बाद देखिए, वहाँ पर प्रतियोगिता का अभाव होता है। जैसा कि हमने पढ़ा कि जो आपकी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है, उस पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का मुख्य मकसद क्या होता है, लाभ कमाना। तो जब लाभ की बात आएगी तो वहाँ पर कंपटीशन ऑब्वियसली पाया जाएगा। लेकिन जो समाजवादी अर्थव्यवस्था है, यहाँ पर कौन कार्य कर रहा है, सरकार कार्य कर रही है और समाज के हित के लिए कार्य कर रही है। तो उसका मकसद तो क्या है, समाज के सभी लोगों का कल्याण। तो ऐसे में वहाँ पर कंपटीशन नहीं पाया जाएगा। मतलब जैसे मान लीजिए वहाँ पर मैंने मोबाइल का उदाहरण दिया कि भाई मोबाइल अगर उसकी डिमांड बढ़ रही है तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उसकी कीमत भी बढ़ा दी जाती है, अधिक से अधिक उसका प्रोडक्शन किया जाता है। जबकि समाजवादी अर्थव्यवस्था में क्या किया जाएगा कि अगर आपके मोबाइल की कीमत बढ़ रही है तो मोबाइल की जो सॉरी मोबाइल की अगर मांग बढ़ रही है तो जो मोबाइल की कीमत है वो आपके इस तरीके से रखी जाएगी कि उस प्रत्येक व्यक्ति, देश का प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो अमीर हो या फिर गरीब हो, वो उसको खरीद पाने में सक्षम हो, ठीक है। तो इस प्रकार से वहाँ कंपटीशन का अभाव पाया जाता है। सीमित निजी क्षेत्र होता है। देखिए, जो समाजवादी अर्थव्यवस्था होती है वहां पर समाज का नियंत्रण होता है, ये तो हमने देख लिया, सरकारी नियंत्रण होता है ये हमने देख लिया। लेकिन ऐसा नहीं है कि वहां पर निजी क्षेत्र नहीं होता, वहां पर निजी क्षेत्र भी होता है, लेकिन बहुत नाम मात्र का होता है, बहुत सीमित होता है, उसको इतने अधिकार प्राप्त नहीं होते। और फिर क्या है कि यहाँ पर बहुत कम आर्थिक असमानता पाई जाती है। कैसे? देखिए, जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है वहां पर क्या होगा कि जो बड़े-बड़े उद्योगपति होंगे वो तो इंडस्ट्री स्थापित कर लेंगे, उन उससे लाभ भी कमा लेंगे। लेकिन जो समाजवादी अर्थव्यवस्था है यहाँ पर लोगों को ऐसे अधिकार प्राप्त नहीं होते। तो यहाँ पर क्या होता है कि सब लोग इक्वल होते हैं, यानी कि आर्थिक समानता जो है आपके पाई जाती है कहां पर? समाजवादी अर्थव्यवस्था में। जबकि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक असमानता बहुत ज्यादा पाई जाती है। क्यों? क्योंकि यहां पर कुछ लोग तो उद्योग स्थापित करके लाभ कमाकर जो है आपका अमीर बन गए, जबकि नीचे के जो लोग हैं वो नहीं बन पाए। तो ये एक लक्षण है कि बहुत कम आर्थिक असमानता कहां पाई जाती है? आपके समाजवादी।